मदर डेयरी ने बढ़ाए हैं दूध के दाम। रविवार से तीन रुपए प्रति लीटर तक हो जाएगा महंगा। मदर डेयरी ने दूध के दाम में तीन रुपए प्रति लीटर तक इजाफा करने का फैसला किया है। मदर डेयरी के दूध की कीमतों में यह बढ़ोतरी दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में रविवार से भी लागू हो जाएगी। और वहीं मदर डेयरी दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में हर रोज करीब 30 लाख लीटर दूध सप्लाई करता है। इसमें से 8 लाख लीटर दूध गाय का होता है। और बीते सितंबर महीने में ही मदर डेयरी ने दूध की कीमतों में दो लीटर दो रुपए प्रति लीटर का इजाफा किया था। हालांकि काउ मिल्क के एक लीटर के पैक पर कोई इजाफा नहीं किया गया था, लेकिन आधे लीटर के पैक पर एक रुपए का इजाफा किया गया था। दिल्ली एनसीआर में फिलहाल मदर डेयरी का एक लीटर फुल क्रीम दूध चौवन रुपए का मिलता है, जो कि रविवार से सत्तावन रुपए का हो जाएगा। और मदर डेयरी ने टोकन मिल्क के भाव में दो रुपए का इजाफा किया है। इसके बाद ये बयालीस रुपए प्रति लीटर हो जाएगा। वहीं फुल क्रीम मिल्क के भाव में भी इतनी बढ़ोतरी की गई है, जिसके बाद अब ये पचपन रुपए प्रति लीटर के भाव से बिकेगा। आधे लीटर फुल क्रीम दूध का भाव सत्ताईस रुपए से बढ़कर अट्ठाईस रुपए हो गया है और टोन्ड दूध के भाव में तीन रुपए प्रति लीटर का इजाफा किया गया है। अब इसका भाव पैंतालीस रुपए प्रति लीटर हो गया है। डबल टोन दूध का भाव उनतालीस रुपए हो गया है, जो कि पहले छत्तीस रुपए प्रति लीटर मिलता था। वहीं काउ मिल्क का भाव भी तीन रुपए प्रति लीटर बढ़ा दिया गया है। इसके बाद ये सैताल ये सैतालीस रुपए प्रति लीटर हो गया है। वहीं बढ़े हुए दाम को लेकर मदर डेयरी ने अपने बयान में कहा है कि देश भर के कई राज्यों में दूध उत्पादन में कमी आई है। इसका सबसे बड़ा कारण मानसून और फ्लैश सीजन के शुरू होने में देरी की वजह से हुआ है। वहीं पर्यावरण के दुष्प्रभाव का भी इस पर असर पड़ा है। इसके बाद चारे के दाम में भी इजाफा हुआ है। यही कारण है कि दूध उत्पादकों के लिए मुश्किलें खड़ी हो गई हैं, इसलिए दूध के दाम में बढ़ा दिए।